Hello everyone, welcome once again to CBSE T point. मैं शिवम पांडे आपका होस्ट और दोस्त एक बार फिर से आपके सामने। मैं पहले भी बता दूं आपको कि हम फर्स्ट फैब से लाइव आ रहे हैं आपके एग्जाम्स की प्रिपरेशन करने के लिए, तो काइंडली मत बोलिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और आज पॉलिटिकल पार्टी का लास्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है कि can the reforms are possible. क्या political parties में रिफॉर्म्स किए जा सकते हैं और क्या वो इस रिफॉर्म्स के लिए रेडी हैं, या कुछ रिफॉर्म्स जो किए गए हैं उसका कोई इंपैक्ट इन political parties पे आया है। तो चलिए देरी किस बात की, समझ ही लेते हैं। देखा जाए तो in order to face these challenges political parties need to reform. जो भी हमने देखा था कि political parties में क्या चैलेंजेस आते हैं चार, उसको रिफॉर्म करने के लिए जरूरत है। बट सवाल यह है कि क्या ये रिफॉर्म पॉसिबल है? क्या political parties willing to reform? Citizen all over the world face such problem and इस क्वेश्चन का कोई सिंपल जवाब नहीं है, क्योंकि political parties ही रूल बनाती है। अगर ऐसा भी कोई भी रूल जो उनके खिलाफ जा सकता है उसको वो मना कर सकती हैं। In a democracy final decision made by the leaders. तो सवाल यह है कि अगर आप किसी पार्टी को हटाते हैं तो आपको रिप्लेस करना पड़ेगा अनदर सेट ऑफ लीडर्स से, वो भी कोई ना कोई पार्टी होगी, एक पार्टी की जगह दूसरी पार्टी की जगह लेती है ना, तो बड़ा मुश्किल है। तो चलिए पहले समझते हैं कि जो कुछ हमने प्रोसीजर्स उठाए हैं, जैसे the constitution was amended to prevent elected MLA and MPs by changing party, जिसे एंटी डिफेक्शन लॉ बोला गया, ये आया था। होता क्यों था? एक टाइम था कि इलेक्शन जीतने के बाद अगर किसी मेंबर को चीफ मिनिस्टर बनना चाहता और नहीं मिला तो वो चला जाता था बीजेपी में, फिर बीजेपी से कांग्रेस में, फिर सपा में, फिर बसपा में। इलेक्शन जीता कांग्रेस के नाम पे गया बीजेपी पे, इलेक्शन जीता बीजेपी के नाम पे गया कांग्रेस पे। तो इससे क्या हुआ कि आपको पब्लिक ने वोट दिया एक पार्टी के नाम पे और जीतने के बाद तुम्हें पोजीशन नहीं मिली तो तुम चेंज करते हो। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी स्टेबल ही नहीं थी, सारी पॉलिटिकल पार्टी कब कोलैप्स हो जाए किसी भी लीडर को कोई भी आइडिया नहीं होता था। और इसी रीजन से एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया, जिसका क्लियर मतलब है कि चुनाव जीतने के बाद, चुनाव जीतने के बाद आपको क्या होगा, चुनाव जीतने के बाद आप जिस पार्टी से चुनाव जीते हैं उसी पार्टी के मेंबर रहेंगे, और अगर आपको वो पार्टी छोड़नी है तो आपको इस्तीफा देना होगा। एंटी डिफेक्शन लॉ के इस कारण से अब पार्टीज में स्टेबिलिटी रहती है। आप चुनाव जीत गए, अब आप चाहे आपकी पार्टी हार गई या जीत गई वो मैटर नहीं करता, आप जीते हैं तो आप उसी पार्टी के मेंबर रहेंगे, ठीक है। ही तो MP changes party he or she will lose the seat in the legislature. This new law help the bring defection down, ठीक है। तो इस न्यू लॉ से डिफेक्शन डाउन आ गया, ठीक है। अब बात करते हैं कि और क्या आया। एक तो ये अच्छा लॉ है, एंटी डिफेक्शन लॉ को मैं भी सपोर्ट करता हूं, ठीक है। अब कुछ और भी डिसीजन मैटर है जहां पे हम देखते हैं।
सेकंड देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने पास किया। सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया? सुप्रीम कोर्ट ने पास किया एक ऑर्डर। आजकल आपको पता है ना कि जो कैंडिडेट, जैसे रिच कैंडिडेट ज्यादा से ज्यादा इलेक्शन में आ रहा है, तो जो कैंडिडेट इलेक्शन में नॉमिनेशन भरेगा वो एफिडेविट लगा के सब कुछ मेंशन करेगा कि उसके पास कितनी प्रॉपर्टी है, इससे बस, और उसका क्या रिकॉर्ड है और क्या एजुकेशन है, जिससे पब्लिक को पता चल जाए कि वो जिसको वोट दे रहा है उस वो कितना रिच है कितना गरीब है, पब्लिक डिसाइड ले सके। हालांकि इस लॉ का कोई बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस नहीं हुआ, क्योंकि कहीं ना कहीं इलेक्शन आप क्रॉस चेक तो करते नहीं हो कि जो एफिडेविट लगाया वो सही है गलत, और इससे कुछ फायदा नहीं हुआ है। Rich people still going to the election, तो इसका बहुत ज्यादा नहीं, बस थोड़ी सी फेयरनेस आ गई है, ठीक है, क्योंकि हमें नहीं पता है कि इसके लॉ के आने से रिच या क्रिमिनल्स का इलेक्शन में इन्फ्लुएंस कम हुआ है, नहीं, पब्लिक को फिर भी पता है। हालांकि इसके बाद पब्लिक खुद बेवकूफ बने तो अलग है कि ये ऑलरेडी इतना रिच है तो इलेक्शन लड़ रहा है तो कहां से पावर आई होगी, ये थोड़ी सी फेयरनेस आई है, तो ये लॉ पास हुआ है। The Election Commission passed an order making it necessary for political parties to hold their organization election and file their income returns. अब भाई क्या है कि इलेक्शन कमीशन ने बोला है कि सभी पार्टीज को पार्टी की इनकम का सोर्स बताना पड़ेगा, जिसमें मैंने एक शॉर्ट बनाया था जिसमें पाया गया था कि बीजेपी फर्स्ट रिचेस्ट पार्टी है करंट टाइम में इंडिया पे, एक आंध्र तेलंगाना की पार्टी है वो सेकंड रिचेस्ट में आती है, और थर्ड रिचेस्ट में इस टाइम पे कांग्रेस आती है। तो इस तरह से इनकम के सोर्स जो इन्होंने दिखाए हैं उसके हिसाब से बीजेपी की तो नेटवर्थ 4735 करोड़ के करीब में गई थी जो उन्होंने रिटर्न फिल किया है, ठीक है। तो हालांकि इससे बहुत ज्यादा फर्क पड़ा नहीं है, क्योंकि ये भी political parties के लिए फॉर्मेलिटी मात्र है, इससे कोई बड़ी बात नहीं हुई, लेकिन अपनी इनकम दिखानी पड़ती है, तो एक ये रिफॉर्म लाया गया। हालांकि कुछ और सजेशंस हैं जो करना चाहिए, वो क्या सजेशन है देखिए। सजेशंस ऐसा कहता है कि एक लॉ में पार्टीज को अपने मेंबर्स का एक रजिस्टर मेंटेन करना चाहिए और पार्टी का अपना एक और अपना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए और एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी होनी चाहिए जो पार्टी के डिस्प्यूट पे एज ए जज काम करे। हालांकि कोई भी पार्टी ऐसा नहीं करने वाली, ठीक है। It should be mandatory for political parties to give a minimum number of ticket about one third women candidate. अभी तक लागू नहीं हुआ, 2029 से ये मैंडेटरी हो जाएगा, 2029 से ये मैंडेटरी हो जाएगा कि वन थर्ड टिकट वुमेन्स को दिया जाए। तो इस पे वर्क हो गया, इस पे वर्क हो गया, अगले इलेक्शन से मिल जाएगा, ठीक है। तो देखा कि जो तीन रिफॉर्म्स हुए हैं, एक सुप्रीम कोर्ट ने कहा एफिडेविट लगाओ, एक एंटी डिफेक्शन लॉ लागू लगाया गया, एक बोला गया पार्टीज को अपनी इनकम दिखानी इनका कमीशन से। इससे थोड़े थोड़े इंप्रूवमेंट हुए हैं। ऐसे देखिए इंप्रूवमेंट स्लोली स्लोली आते हैं और पार्टीज वही लॉ पास करती हैं, क्योंकि पार्टीज के हाथ में ही है पास करना पार्लियामेंट में, वही लॉ पास करती हैं जो उनके फेवर में है या जिसका तोड़ उनके पास है, जिसको वो मॉडुलेट कर सकती हैं। ठीक है, एंटी डिफेक्शन जरूरी था। ओके, तो ये तो चलिए ठीक है। There should be state funding of election, इस पे कोई भी पार्टी एग्री नहीं हुई कि एक बॉडी होगी जो इलेक्शन में होने वाले खर्चे को देगी अलग अलग पार्टीज को, वो पैसे देगी। अभी तो बिजनेसमैन पैसा देते हैं, ठीक है। The government should give money to the support their election expenses. The support could be given petrol, paper, telephone. अब कौन सी गवर्नमेंट शराब के और नगद बांटने के पैसे देगी? नहीं देगी। तो इसलिए इसको कोई भी पॉलिटिकल पार्टी पास नहीं करेगी। और कैश में दिया जाए वोट, और ये किस बिहाफ पे दिया जाए कि उसने पिछले इलेक्शन में उस पार्टी ने कितने वोट सिक्योर किए थे। यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, डिस्पैरिटी भी हो जाएगी, इक्वालिटी नहीं आएगी। तो इस पे कोई नहीं। This suggestion have not been accepted by political parties. केवल वुमेन वाला एक्सेप्ट किया गया, ना इंटरनल कॉन्स्टिट्यूशन वाला एक्सेप्ट किया गया, ना ये फंडिंग वाला एक्सेप्ट किया गया, ठीक है। But we must be careful about legal solution, क्योंकि अगर आप लीगल सोल्यूशन, और एक चीज आती है, अगर आप इनको लीगली बाउंड करते हैं तो लीगली लीगल चीजों में ना बहुत सारे ऑप्शन होते हैं बच निकलने के। किसी भी कानून को तोड़ने के सौ तरीके होते हैं। एक वकील, एक पुलिस वाला कानून को बेहतर तरीके से जानता है और उसी कानून से आपको पहले फंसाएगा, फिर बचाने के पैसे लेगा और आपके पैसे लूटे जाते हैं। तो याद रखिएगा कि ये पॉलिटिकल पार्टीज ना काउंटर अटैक करके बहुत ज्यादा प्रोडक्टिव हो सकती हैं। This will force all party to find a way to cheat by law. फिर वो कानूनन चीट करेंगे। अभी तो वैसे चीट करते हैं तो एक्सेप्ट भी करते हैं, पकड़े जाते हैं, कार्रवाई भी हो जाती है, कानूनी रूप से चीट करके निकल जाएंगे, आप कुछ नहीं कर पाएंगे। तो ऐसा नहीं है, पॉलिटिकल पार्टीज में करप्शन ठीक ठाक रहता ही रहता है। There are two other way in which political parties can be reformed. One, people can put pressure on the political party. इसका सबसे बेस्ट वे क्या है? पब्लिक को अवेयर होना है। हमको, आपको as a young citizen of India be aware about the politics, अच्छा बुरा उसके ऊपर कहेंगे आवाज उठाना, प्रोपगेशन, एजेंडास चलाना। This can be done through the petition, public publicity and agitation. आरोप लगाइए, कोर्ट में पिटीशन डालिए, पब्लिसिटी कीजिए कि ये गलत है, ये नहीं। पब्लिक को अवेयर होना पड़ेगा। अगर पब्लिक अवेयर नहीं है तो उस देश की पॉलिटिक्स और डेमोक्रेसी गर्त में जाने वाली है। ऑर्डिनरी सिटीजन्स को रैलियां निकालनी है, प्रेशर ग्रुप्स बनाने हैं, मूवमेंट्स करना है। मीडिया बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है बट कर नहीं रही है, ठीक है। If political party feel that they will lose public support, क्योंकि जब इतना कुछ होगा तो पॉलिटिकल पार्टी को लगेगा कि पब्लिक का सपोर्ट चला जाएगा तो इलेक्शन नहीं विन करेंगे, then they would become more serious about the reform.
Two political parties can improve if those who want this join political parties. The quality of democracy depend on the degree of people public participation. इसीलिए किसी भी कंट्री की डेमोक्रेसी की क्वालिटी डिपेंड करती है कि वहां की पब्लिक कैसी है, जनता कैसी है। अगर जनता अच्छी है, जनता अवेयर है, तो कई जगह की डेमोक्रेसी बहुत अच्छे से चलती है, फेयर वे में चलती हैं। It is difficult to reform politics in the ordinary citizen do not take part and simply criticise from outside. केवल बाहर बार बढ़ाते नहीं, ये गलत किया वो किया, इससे कुछ नहीं होता। सड़कों पे उतरना पड़ता है रिफॉर्म्स के लिए। जैसे लोकपाल भी लाया था, right to information, right to information के लिए अन्ना हजारे के साथ पूरा देश दौड़ा था, तब जाके राइट टू इंफॉर्मेशन बिल आया। और आज आप मैक्सिमम सरकारी जगहों के राइट टू इंफॉर्मेशन के थ्रू आप बता सकते हैं कितना खर्चा किया कितना नहीं। और बहुत से लोग आरटीआई का यूज करके बहुत सारे रिफॉर्म्स लाए हैं राइट टू इंफॉर्मेशन। अब जैसे एक है राइट टू रिकॉल, ये कुछ ही जगह की डेमोक्रेसी में चलता है। इसमें अगर आपने पार्टी को चुना और अगर वो पार्टी अच्छा नहीं कर रही है तो पाँच साल पूरा होने से पहले ही आप राइट टू रिकॉल कर सकते हैं। बट इंडिया जैसी डेमोक्रेसी में पॉसिबल नहीं है, यहाँ बहुत बड़ी डाइवर्सिटी है, वो स्विट्जरलैंड डेनमार्क जैसी छोटी डेमोक्रेसी में चल जाता है। लेकिन ये एक ऑप्शन है, अगर पब्लिक बहुत अच्छी अवेयरनेस लाए तो राइट टू रिकॉल जिस दिन आ जाएगा political parties का मतलब दम निकल जाएगा ऐसे, ठीक है। तो ये तो था आज का, और यहीं पे चैप्टर द एंड होता है। इसके नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर्स और exam exam related actually exam specific question answers करेंगे हम political parties से। तो आज के लिए इतना ही। बाय एवरीवन, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर प्लीज करते रहें। Have a good day.